हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका एक बार फिर से। तो सबसे पहले डिस्क्लेमर, हम आपको कोई भी फाइनेंशियल एडवाइस नहीं दे रहे हैं। क्रिप्टो में इन्वेस्टमेंट अपनी एनालिसिस के बाद ही करिए। मार्केट रिस्की है तो अच्छे से समझिए और उसके बाद ही अपनी मनी इन्वेस्ट करिए। तो चलिए चलते हैं न्यूज़ अपडेट की तरफ। तो सबसे पहले जो न्यूज़ हम यहाँ पर कवर कर रहे हैं वो है Binance की। तो Binance ने यहाँ पर स्वाइप को फुल फ्लेज जो एक्विजिशन है उसकी वो करने का यहाँ पर अनाउंसमेंट जो है वो कर दिया है। इससे पहले जो Binance है उन्होंने एक काफ़ी बड़ा स्टेक जो था वो ख़रीदा था स्वाइप में। तो अब यहाँ पर उन्होंने बोला है कि भाई वो फुली जो हंड्रेड परसेंट स्टेक है स्वाइप का उसको ख़रीदने जा रहे हैं। अब इसको ख़रीदने का उनका जो मोटिव है उन्होंने सीधे तौर पर तो नहीं बताया, लेकिन जो आप ये कह सकते हैं कि इससे जो पता चलता है इस चीज़ से वो यही है कि पेपल और मास्टर कार्ड जैसी जो कंपनीज अभी क्रिप्टो में अपने पैर पसार रही हैं और वो पेमेंट सर्विस के रिलेटेड हैं, तो उनको सीधी सीधी टक्कर यहाँ पर Binance जो है वो देनी चाह रहा है। अपनी एक्सचेंज तो उसके पास खुद ही है और अब अगर वो यहाँ पर स्वाइप का पूरा हंड्रेड परसेंट स्टेक ले लेता है तो that means कि वो पेमेंट्स का पूरा का पूरा सेटअप अपने पास अब रख रहा है। अब आने वाले टाइम पर जितने भी Binance के यूज़र होंगे, तो ये उन्होंने अपनी अनाउंसमेंट बोला है कि जितने भी Binance के यूज़र होंगे वो सारे के सारे अब अपने जो कॉइन्स हैं उनको स्पेंड कर सकते हैं 70 मिलियन लोकेशंस पे वर्ल्ड वाइड। That means जहाँ जहाँ स्वाइप चलती थी फॉर पेमेंट्स वहाँ वहाँ अब Binance के जो यूज़र्स हैं वो अपने क्रिप्टो एसेट्स को सीधा फिएट में कन्वर्ट करके ट्रांजैक्शन कर सकते हैं। तो अब इसके लिए वो अपना डेबिट कार्ड भी लेकर आएंगे, तो Binance के यूज़र्स को डेबिट कार्ड भी मिलेगा जहां जहां पर उनकी जो स्वाइप ऐप है वो ऑलरेडी अलाउड है। तो यहाँ पर ये काफ़ी बड़ा पॉइंट है Binance के लिए, तो इससे काफ़ी बेनिफिट जो है वो Binance को मिलने वाला है और BNB जो टोकन है उनका अपना उसको भी मिलने वाला है। अगली न्यूज़ की बात करें तो माइक्रो स्ट्रेटजी यहाँ पर एक बार फिर से उन्होंने 1914 बिटकॉइन जो है वो परचेज किए हैं। एवरेज अगर बाइंग की बात करी जाए उनकी तो उनचास हज़ार दो सौ उनतीस डॉलर यानी कि forty nine thousand two hundred and twenty nine dollars पर बिटकॉइन के रेट पर उन्होंने ये चौदह सौ जो सॉरी जो उन्नीस सौ चौदह जो अपने BTC हैं वो उन्होंने ख़रीदे हैं। अब उनके पास जो टोटल होल्डिंग हो गई है बिटकॉइन की वो हो गई है एक लाख चौबीस हज़ार एंड तीन सौ इक्यानवे, one lakh twenty four thousand three hundred and ninety one B T C जो हैं वो अब उनके पास टोटल हो चुके हैं। और अगर आ, ये जो करंट प्राइस परचेज है उनकी उसकी बात करें तो चौरानवे मिलियन डॉलर जो हैं वो उन्होंने यहाँ पर ख़रीदे हैं, 94 मिलियन डॉलर। और वहीं अगर ओवरऑल उनके प्रॉफिट की बात करें तो उनके पास 6 बिलियन डॉलर अराउंड यहाँ पर जो वैल्यू है उनके BTC की अब हो चुकी है, जिसमें कि अगर हम देखें तो 2.1 बिलियन डॉलर का उनका बेनिफिट है। बहुत सारे यूज़र्स ये कहते हैं कि भाई वो ऑलरेडी सेल आउट कर चुके हैं ये अपनी सारी क्रिप्टो होल्डिंग और ये सिर्फ दिखावे के लिए है। तो दिखावे के लिए नहीं है, ये हम आपको बता देते हैं इसका रीज़न क्या है, क्योंकि ये जो डेटा आता है ये डेटा उस तरीके से आता है कि जो भी जो एसईसी है यहाँ पर यूएस का SEC security and exchange commission, उसके पास जो भी डॉक्यूमेंटेशन जाती है हर कंपनी की, उसकी इन्वेस्टमेंट्स की और उसकी लाइबिलिटीज़ की, उस डॉक्यूमेंट में यहाँ पर उस जो डेक्लेरेशन है उसमें लिखा होता है कि माइक्रो स्ट्रेटजी के पास इतने बीटीसीज अवेलेबल पड़े हैं स्टॉक में और इतने उन्होंने और परचेज किए हैं ये एसईसी की फाइलिंग में और इससे पहले की एसईसी फाइलिंग में। तो ये जो एसईसी की फाइलिंग हुई है तो इसमें उन्होंने खास तौर पर मेंशन की हुई है डेट्स भी कि दिसंबर 9 से लेकर दिसंबर 29 के बीच में ये सारी परचेजिंग जो है वो की गई है। तो दैट मीन्स एट प्रेजेंट इतनी होल्डिंग्स जो है बीटीसी की वो माइक्रो स्ट्रेटजी के पास है। अगली न्यूज़ की बात करें तो बिटकॉइन यहाँ पर एक बार पैंतालीस हज़ार पे गया है, चौवालीस हज़ार को टच नहीं किया जैसे कि हमने आपको पहले बताया था, लेकिन फिर से मार्केट ने एक थोड़ा सा गेन किया है, लेकिन यहाँ पर मार्केट अभी भी स्टेबल नहीं है, बियरिश मोड अभी भी ऑन है। तो उसी के चलते कहा यही जा रहा है कि 2022 में भी हो सकता है कि ये गिरावट के साथ ही जो मार्केट, जो एक तरीके से आप कह सकते हैं कि मार्केट की जो एंट्री है वो गिरावट के साथ ही होगी नए साल में भी। तो अब आप अपना जो एसेट्स है उसको अगर ज़्यादातर आप अपना फिएट में या ये कहें कि यूएसडीटी या स्टेबल कॉइन्स में आप अब अपने पास अपने एसेट्स रखें तो बेटर होगा, सो that कि अगर मार्केट ज़्यादा गिरती है तो आप उस डिप में बाइंग जो है वो कर सकें। अगली न्यूज़ की बात करें, मैक्सिको ने यहाँ पर बोला है कि वो 2024 तक अपना सीबीडीसी जो है उसको रोल आउट करने का प्लान आउट कर रहे हैं और वो चाहते हैं कि ये जल्दी से हो जाए सो that कि वो ज़्यादा फाइनेंशियली इंक्लूसिव हो जाए, कि ये जो टेक्नोलॉजिकली जो एडवांस हो रही हैं चीज़ें वो उसके साथ ज़्यादा जल्दी से कोप अप कर सकें। अगली न्यूज़ की बात करें तो सेंटो जो ब्लॉकचेन है वो अब 50 बिटकॉइन एटीएम्स लगाने जा रहा है पनामा में। तो बताते हैं आपको कि पनामा जो कंट्री है वो भी एल सल्वाडोर की तरह यहाँ पर बिटकॉइन और जो क्रिप्टो एसेट्स हैं उनको लीगलाइज करने के बारे में सोच रही है और उसी के चलते उन्होंने यहाँ पर सेंटो ब्लॉकचेन के जो सीईओ हैं उनसे यहाँ पर उन्होंने कंसल्टेशन करी थी, जिसके बाद अब सेंटो ब्लॉकचेन जो कंपनी है वो करीब 300 बिटकॉइन एटीएम्स लगाने जा रही है लैटिन अमेरिका में और स्टार्टिंग हो रही है 50 बिटकॉइन एटीएम लगाने की, जो कि है यहाँ पर पनामा में। और उसी के साथ साथ वो उसके बाद अपना एक लेयर टू वॉलेट भी दे रहे हैं साथ में, सो that कि जो क्रिप्टो से फिएट और फिएट से क्रिप्टो की कन्वर्जन है वो भी उनकी ईजिली हो जाए। और उसी के साथ साथ अपना एक बिटकॉइन डेबिट कार्ड भी दे रहे हैं जिसको यूटिलाइज करके जो कस्टमर्स हैं वो अपनी ट्रांजेक्शन्स कर सकें। अगली न्यूज़ यहाँ पर रशिया से, तो रशिया का जो बैंक है एस बैर वो अब ब्लॉकचेन ईटीएफ लॉन्च कर रहा है, लेकिन वो इसका जो आप ये कह सकते हैं इसको किस पे बेस कर रहा है, वो बिटकॉइंस पे बेस नहीं कर रहा है, वो बेस कर रहा है इनको बड़ी बड़ी कंपनियों पे जो कि रिलेटेड हैं ब्लॉकचेन या क्रिप्टो के साथ। तो यहाँ पर जो बड़ी नाम, यहाँ पर जो बड़े नाम लिखे हुए हैं उसमें कॉइन बेस और गैलेक्सी डिजिटल दो बड़े नाम हैं जिनके ऊपर ये ईटीएफ जो है वो बेस होने जा रहा है। अगली न्यूज़ की बात करें तो पॉलीगन ने अपना एक अपग्रेड किया है, क्वाइटली अपग्रेड ये उनका हुआ था 9 दिसंबर को, और ये अगर अपग्रेड सही से नहीं हुआ होता तो यहाँ पर पॉलीगन को मैटिक का जो कॉइन है उसको 24 बिलियन डॉलर का नुकसान हो जाता। और अगर बात करें कितनी सप्लाई यहाँ पर हाइपर जो हैम्पर हो जाती तो वो थी 9.27 बिलियन मैटिक जो कॉइन्स थे वो रिस्क पर थे। तो दैट मीन्स कि उनकी टोटल सप्लाई ही 10 बिलियन की है और उसमें से 9.27 बिलियन मैटिक जो है वो रिस्क पर थे। तो आप ये सोचें कि पूरा का पूरा मैटिक का जो पूरा एक ब्लॉकचेन है या ये कहे पूरा नेटवर्क है वो सारा का सारा ठप हो सकता था अगर ये जो फिक्स किए गए थे, ये जो इशू फिक्स किया गया था वो टाइमली फिक्स नहीं होता। तो यहाँ पर आपको बता दें कि जो वाइट हैट हैकर्स थे उन्होंने 3-4 दिसंबर को यहाँ पर पॉलीगन को बताया था कि भाई आप में ये जो इशू है आपके ब्लॉकचेन के अंदर है जिसकी वजह से इतने एसेट आपके जा सकते हैं। तो उन्होंने जल्दी से अपना ये जो वल्नरेबिलिटी थी इसको क्लीन अप किया, इसके लिए कोड लिखा और जल्दी से इसको डिप्लॉय किया सो that कि ज़्यादा नुकसान जो है वो ना हो। लेकिन फिर भी इतनी जल्दी करने के बावजूद उनको जो नुकसान हुआ है वो 2.4 मिलियन का नुकसान हुआ है, जो कि एक्चुअल जो नुकसान हो सकता था उसके मुकाबले बहुत ही कम है। तो ये जो फिक्स है उन्होंने जल्दी से किया और यहाँ पर जो कंपनी है वो कह रही है कि भाई हमारी टीम ने जो जो बेटर उन्हें लगा उन्होंने वो जल्दी से किया, जिसके चलते नो डाउट जो पॉलीगन है उसको थोड़ा सा एक डाउन टाइम भी देखने को मिला था, लेकिन वो डाउन टाइम कुछ नहीं है इसके आगे कि हमने सारे के सारे एसेट जो हैं वो सेव कर लिए हैं यूज़र्स के। तो ये एक रीज़न आप ये कह सकते हैं कि उसके बाद ये जो बग जो फिक्स हुआ था उसके बाद से थोड़ा सा पॉलीगन जो है वो थोड़ा सा अब मोमेंटम में आया हुआ है। अगली न्यूज़ की बात करें तो कॉइन वन जो एक्सचेंज है यहाँ पर साउथ कोरिया में, उन्होंने विड्रॉल बंद कर दिया है एक्सटर्नल वॉलेट से अगर वहाँ पर आप अनवेरीफाइड हैं। दैट मीन्स कि अगर आपने अपनी केवाईसी प्रॉपर नहीं कर रखी है और उसके बारे में कोई भी डिटेल नहीं दे रखी है तो आप उन एक्सटर्नल वॉलेट्स में अपनी ट्रांसफ़र या विड्रॉल्स नहीं कर पाएंगे। तो साउथ कोरिया में ये आप कह सकते हैं कि जो मनी लॉन्ड्रिंग के अगेंस्ट में जो भी रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं तो उसमें एक ये भी रूल जो है वो एडअप हो चुका है, जिसके लिए उनको टाइम मिला था इस चीज़ को पूरा इम्प्लीमेंट करने के लिए। और कॉइन वन जो एक्सचेंज है वो सबसे पहली ऐसी एक्सचेंज है जिसने ऐसा किया, और बाकी की जितनी भी एक्सचेंजेस हैं वो अब इसी के जो कॉइन वन ने जो किया है उसी के चलते अब वो भी अपनी जो ट्रैवल रूल गाइडलाइंस हैं उनको मेंटेन करने के लिए ये जो फीचर है या ये कहें कि ये जो रूल है वो लगाने वाली हैं। अगली न्यूज़ यहाँ पर ईरान ने अपनी जो माइनिंग थी तो बंद कर दी थी, लेकिन अब उन्होंने अलाउ कर दिया कि अगर आप रिन्यूएबल पावर सोर्सेज को यूज़ करते हुए अपनी माइनिंग करते हैं तो वो आप कर सकते हैं। तो ऐसे में जितने भी लीगल माइनर्स हैं, सिर्फ वो ही रीन्यूएबल एनर्जी के जो प्रोवाइडर्स हैं उनके साथ टाई अप्स कर सकते हैं और अपनी माइनिंग जो है उसको कंटिन्यू रख सकते हैं। अब अगले जो न्यूज़ है यहाँ पर कि साल 2021 में टोटल 20,000 नए बिटकॉइन एटीएम जो हैं वो लगाए गए हैं। इससे पहले अगर देखें तो तेरह से चौदह हज़ार के बीच में यहाँ पर बिटकॉइन जो थे, सॉरी बिटकॉइन के एटीएम थे अक्रॉस द वर्ल्ड. अब एट प्रेजेंट वो चौंतीस हज़ार से थोड़ा सा ऊपर जो है वो चल रहे हैं। तो दैट मीन्स कि बीस हज़ार के करीब जो ए टी एम्स हैं वो बिटकॉइन के लगे हैं 2021 में, जो अभी तक के सबसे ज़्यादा है। तो फ्रेंड्स, ये थी हमारी आज की न्यूज़ अपडेट। कैसी लगी ज़रूर बताइएगा और उसी के साथ साथ चैनल को भी सब्सक्राइब करें अगर आपने अभी नहीं किया है, और बेल नोटिफिकेशन का आइकन ज़रूर दबाइएगा ताकि आपको वीडियो के नोटिफिकेशन टाइमली मिलते रहें। तो मिलेंगे अब आपसे अगले अपडेट में, तब तक के लिए थैंक यू वेरी मच.